Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank's YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आज आपके लिए लेके आया हूं भाई एक बहुत ही जबरदस्त टॉपिक जो आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, लिख के ले लो, ठीक है। फाइनेंस इंस्पेक्टर का हो, सब इंस्पेक्टर का हो, सुपरवाइजर का हो, नायब तहसीलदार, पटवारी, जितने भी JKSSB exam है उनका फेवरेट टॉपिक है ये आपका जीके पोर्शन का Five Year Plans Of India. आपके 12 Five Year Plans थे, ठीक है। प्लान्स कौन बनाता था, उसके बाद प्लान्स क्यों खत्म हुए, लास्ट Five Year Plan कौन सा था, किस प्लान को किस नाम से जाना जाता था, ठीक है। और सर्व-, सर्वोदय प्लान क्या है, गांधीयन प्लान क्या है, उसके बाद आपका बॉम्बे प्लान क्या था, ये सभी चीजें आपको इस वीडियो के लास्ट तक सारे कंसेप्ट Five Year Plans के आपको ए टू जेड क्लियर कर दूंगा, ये मैं आपको इतनी गारंटी देता हूं भाई, ठीक है। <clears throat> तो ये आपको पता है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पीवाईक्यूज हम लोग कर रहे थे, पीवाईक्यूज से हम लोग क्या गेस लगा रहे हैं कौन सा JKSSB का फेवरेट टॉपिक है। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा है पीवाईक्यूज भी एक बार जाके जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। इसकी पीपीटी भी आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी, Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। Telegram में पिन कमेंट जो होगा वहां से आप हमारा WhatsApp चैनल भी ज्वाइन कर लेना, वहां पे daily, uh, static GK plus current affair हम लोग वहां ऐड कर देते हैं शॉर्ट नोट्स के थ्रू, ठीक है भाई। तो चलो, अ, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन, ठीक है। Five Year Plans, पहली चीज Five Year Plans, अ, को जानने से पहले आपको पता होना चाहिए कि भाई प्लानिंग क्या चीज होती है, इकोनॉमिक प्लानिंग क्या होती है। ये बैलेंस करना, एक सिक्योर बैलेंस करना किस किस के बीच में, हमारी डिमांड एंड सप्लाई के बीच में, ठीक है। वक्त था 1947 का जब हमें क्या हुई, क्या मिली भाई, आजादी मिली। क्या मिलती है हमें, मिलती है आजादी। उस वक्त जब आजादी मिली देश की इतनी अच्छी हालत नहीं थी कि हम लोग हर चीज में बेटर परफॉर्म कर सकते। तो उसके लिए हमें क्या जरूरत चाहिए, पहले इंसान की रिक्वायरमेंट क्या होती है, पहले भाई साहब खान पान। तो हमारा जो पहला Five Year Plan बनाया गया हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, तो अब ये कौन सी बॉडी थी जो Five Year Plans बनाती थी, आपको पता होना चाहिए, that is Planning Commission of India, जिसको अब हमने स्क्रैप करके नीति आयोग लाया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। कौन रेगुलेट करता था ये हमारा प्लानिंग कमीशन, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये रिस्पॉन्सिबल होती थी हमारे 5 साल के प्लान्स बनाने में। 5 साल के प्लान्स बनाने से पहले हमारे पास से एक प्लान और आया था कि प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया, इसकी फाउंडेशन रखी जाए 1934 में। कब, कब बात की गई थी, 1934 में। क्लियर है, सुनते रहना अच्छे से मेरी बातें। 1934 में सर एम विश्वेश्वरैया ने कहा कि भाई इकोनॉमिक प्लानिंग इंडिया में जरूरी है, 1934 की बात कर रहा हूं, क्लियर। तो प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया को लाया जाए जिसमें हम लोग क्या करेंगे, 10 ईयर प्लान लाएंगे। क्या लाएंगे, 10 ईयर प्लान।
ठीक है? तो अब ये आया पहली बार, फिर उसके बाद नेशनल प्लानिंग कमीशन को सेटअप करा गया किसके अंडर? जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। कब किया गया था ये? 1938 में। ठीक है? ये सेटअप करने की बात हुई, बट नहीं सेटअप हो पाया था। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू की वजह से। ओके, आपको पता है वर्ल्ड वॉर टू कब से कब था, हुआ था? 1939 से लेके 1944 तक। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे। तो इसको हम लोग मटेरियलाइज नहीं कर पाए कुछ चीज़ों की वजह से। पॉलिटिकल एरा जो है हमारा वो थोड़ा सा चेंज हो गया था due to world war second. ठीक है, फिर 1940 का प्लान आता है बॉम्बे प्लान। क्या आता है ये? बॉम्बे प्लान। इसमें क्या कहा था कि एट लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट प्रेजेंट करेंगे कि बॉम्बे प्लान में पंद्रह इयर्स की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी होगी। कितने साल की होगी? बॉम्बे प्लान हमने बोला था पंद्रह इयर्स की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी होगी। क्लियर? याद रखना है, कनेक्ट करके चल दोगे तो आपको याद रहेगा। Then S N Agarwal ji ने 1944 में क्या कहा? गांधीयन प्लान लाते हैं हम, जिसमें हमें फोकस करना है एग्रीकल्चर और रूरल इकोनॉमिक्स पे। किस पे? एग्रीकल्चर और रूरल इकोनॉमिक पे। क्लियर? तो अब फिर उसके बाद हमारा आता है first five year plan. First five year plan, first five year plan किसने लाया? अभी मैंने आपको बताया था। इसको फॉर्मुलेट कौन करता था first five year plan? That is आपकी planning commission of India, social and economic development. ठीक है, पहला जो Five Year Plan था उसमें हमारा मेन फोकस किस पे था भाई? हमारा that is on agriculture. Clear? याद रखना है, बैलेंस अप्रोच थी हमारी किसके लिए? डेवलपमेंट के लिए। तो इसको हम लोग बोलते हैं Harrod Domar model. Clear? First five year plan को क्या बोलते हैं हम लोग? हैरड डोमर मॉडल। क्लियर? अब कुछ बातें प्लानिंग कमीशन के बारे में आपको पता होना चाहिए। ठीक है, प्लानिंग कमीशन जो थी ये हमारी सिर्फ और सिर्फ एडवाइजरी बॉडी थी। क्या थी? एडवाइजरी बॉडी थी, इसके अलावा कुछ नहीं था। एस्टेब्लिश कब हुई थी ये? पंद्रह मार्च 1950 को। ठीक है, प्रधानमंत्री जो पीएम होते हैं वो इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं। फर्स्ट Five Year Plan जो था ये स्टार्ट होता है हमारा कब? 1951 से 1956 तक। ठीक है, इसको हम लोग किस कौन सा मॉडल बोलते हैं याद रखना है आपने, हैरड डोमर मॉडल। ओके, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर है? First five year player plan Harrod Domar model. इसका जो था हमारे पास 34 परसेंट ग्रोथ हमें हमने की थी किसमें भाई? एग्रीकल्चर में। और इस Five Year Plan का जो हमारा टारगेट था कितना था कि भाई हमें कितना परसेंट अचीव करना है, ये था हमारा 2.1 परसेंट। ठीक है, और हमने ग्रोथ कितनी की थी भाई? यस, तो फर्स्ट Five Year Plan में हमारी ग्रोथ थी 3.6 परसेंट। क्लियर? ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। क्लियर है? अगर प्लानिंग कमीशन की बात करूं तो पहले चेयरमैन कौन थे? तो वो थे हमारे Jawaharlal Nehru ji. Jawaharlal Nehru ji. First deputy chairman की बात करूं तो गुलजारी लाल नंदा थे। कौन थे? गुलजारी लाल नंदा, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है। प्लानिंग कमीशन को हमने स्क्रैप किया, उसके बाद हाँ एनडीसी की बात हमने लास्ट पीवाईक्यू में की थी, एनडीसी का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो ये एक एपेक्स बॉडी थी जो सारी एग्जीक्यूट करती थी, ठीक है। जो Five Year Plan थी उसको फाइनल अप्रूवल कौन देता था? आपका एनडीसी। एनडीसी किसकी थी? नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। किसने, किसके अंडर आती है ये? ये भी आपकी प्लानिंग कमीशन के अंडर आती है, ये भी आपको याद रखना है। ये सारी चीजें जो प्लानिंग कमीशन प्लान करके बनाती है तो एनडीसी आपकी उसको एग्जीक्यूट करती है, इंप्लीमेंट करती है फर्दर, ठीक है। तो एनडीसी आपको याद रखनी है। एनडीसी हमने एस्टेब्लिश की थी 6 अगस्त 1952 को, ठीक है। प्लानिंग कमीशन को हमने रिप्लेस किया किसके साथ? नीति आयोग के साथ, ठीक है। कब? फर्स्ट जनवरी 2015, 1 जनवरी 2015 को। बट हमने अनाउंस कर दिया था नीति आयोग का 15 अगस्त 2014 को। क्लियर है? ये हमारा थिंक टैंक है। नीति आयोग क्या है हमारा, याद रखना है आपने, ये हमारा think think tank of India है, ठीक। यहां तक क्लियर है? चलो, अब जो अपने Five Year Plans हैं ये फॉर्मुलेट किए जाते थे हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। क्लियर है? याद रखना है आपने इसको, जितना भी फाइनेंस करता था कौन करता था? सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। हमारे Five Year Plans जो थे वो 3 ब्रेक्स लिए थे, 3 साल ऐसे थे जिन्होंने हमारे Five Year Plans काम नहीं किया था, वर्क नहीं किया था। क्यों नहीं किया था वो जब मैं वो प्लान आपको कराऊंगा वहां सब चीजें आपको डिटेल में डिस्काउंट कराऊंगा, डिस्कस करवाऊंगा। 3 ब्रेक्स थी, एक तो 1966 से 1969, ठीक है, 1978 टू 1980, 1991 टू 1992, ये साल आपने याद रखने हैं। फर्दर मैं आपको डिस्कस करवा के बताऊंगा। आपको मैंने बताया था लास्ट Five Year Plan कौन सा था हमारा, <clears throat> ये था हमारा twelfth, okay, twelfth Five Year Plan जो था ये हमारा सबसे लास्ट Five Year Plan था, जो हमारा कब कब से कब तक था? 2012 से लेके 2017 तक। क्लियर? उसका ग्रोथ टारगेट कितना था? एट परसेंट, जो फाइव आपका ट्वेल्थ Five Year Plan था 2012 से 2017, ये आपको याद रखना है। बाकी अभी वन बाई वन सारी चीजें हम कवर करेंगे, पहले थोड़े से बेसिक कंसेप्ट आप लोग देख लो। क्लियर? नेक्स्ट, फाइव ईयर का कंसेप्ट हमने कहां से बोरो किया है? यूएसएसआर से। कहां से? यूएसएसआर से। Father of Indian economic planning किसको बोलते हैं? एम विश्वेश्वरैया। मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में ही बताया था कब, 1934 में इन्होंने आइडिया दिया था, 1934 में, ठीक है। तो इंडियन इकोनॉमिक प्लानिंग की फादर किसको मानते हैं हम? एम विश्वेश्वरैया, ठीक है। चेयरमैन ऑफ नीति आयोग पीएम, ये आपको एक्स ऑफिशियल चेयरमैन होते हैं हमारे, ठीक है। Vice chairman of NITI Aayog Suman Bery, आज की, ठीक है, लेटेस्ट बता रहा हूं, मई 2022 के बाद से Suman Bery. CEO of NITI Aayog Parameswaran Iyer, clear. NITI Aayog का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, क्लियर, क्योंकि आप प्लानिंग कमीशन तो रहा नहीं, नीति आयोग के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब आ जाओ भाई हमारा फर्स्ट Five Year Plan, ठीक है। प्रायोरिटी किस पे थी हमारी? एग्रीकल्चर पे। किस पे बेस्ड था? हारोड डोमर मॉडल पे बेस्ड था। 1951 से लेके 1956, 1951 से लेके 1956 तक हमारा फर्स्ट Five Year Plan था, ठीक है। के एन राज जो थे ये आर्किटेक्ट थे इस प्लान के, फर्स्ट Five Year Plan के, और फर्स्ट Five Year Plan ही हमारा वो प्लान था जिसमें हमने क्या किया था, फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम लॉन्च किया था कब, 1952 में, ठीक है। इंडिया पहला नेशन था जिसने लॉन्च करा था फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम। तो इसका फोकस हमारा किस पे था, एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर किससे होती है, इरिगेशन से। तो इरिगेशन प्रोजेक्ट हमारे मेन तीन थे जो आपको याद रखना है। एक तो Bhakra, Hirakud plus Damodar valley dam, ये तीन थे। भाखड़ा आपका पंजाब और हिमाचल, ठीक है, महानदी पे था आपका हीराकुंड उड़ीसा में, और दामोदर वैली डैम जो वेस्ट बंगाल, ये आपको याद रखना है। गुलजारी लाल नंदा ये डिप्टी चेयरमैन थे आपके प्लानिंग कमीशन के पहले डिप्टी चेयरमैन, और फर्स्ट चेयरमैन थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें सेकंड Five Year Plan, ये आपका महालनोबिस मॉडल पे बेस्ड था, ठीक है, महालनोबिस मॉडल पे बेस्ड था। इसका फोकस था आपका industrial development, clear, industrial development अपने कंट्री की। इस टाइम पे तीन इंडस्ट्रीज हमने सेटअप की थी, दुर्गापुर स्टील इंडस्ट्री, ठीक है, वेस्ट बंगाल जो हमारे ब्रिटेन से हमारे कर रखा था, यहाँ से वेस्ट बंगाल में सेटअप हुई थी ये, रूरकेला स्टील प्लांट ओडिशा में, भिलाई स्टील प्लांट छत्तीसगढ़ में, क्लियर है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। Second five year plan Mahalanobis model industrial development पे इसका मेन फोकस था। Second five year plan, Khadi and village industries हमने सेटअप करी सेकंड Five Year Plan के टाइम टेन ईयर पे 1957 में। तो मिक्स्ड इकोनॉमी है हमारा इंडिया, ये तो आप सभी को पता ही है। और सेकंड Five Year Plan को महालनोबिस मॉडल किसने कहा था, तो नेहरू जी ने कहा था, ये याद रखना है। रैपिड रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन ये हमारा आ, हमारा क्या था, मेन फोकस था, ठीक है। तीन मैंने आपको बताए थे, हमारी इंडस्ट्रीज थी। दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में ब्रिटिश की हेल्प ली थी हमने यहाँ पे। नेक्स्ट रूरकेला में हमारे जर्मनी ने मदद की थी। भिलाई जो छत्तीसगढ़ में था उसमें यूएसएसआर ने हमारी मदद की थी, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाओ थर्ड Five Year Plan. तीसरा जो Five Year Plan था इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग गाडगिल योजना भी कहते हैं, ठीक है। गाडगिल योजना क्यों, क्योंकि उस टाइम के गाडगिल जी डिप्टी चेयरमैन थे प्लानिंग कमीशन के, ठीक है, ये आपको याद रखना है। थर्ड Five Year Plan हमारा 1961 टू 1966 तक चला था। इसका थर्ड Five Year Plan जो था इसका फोकस किस था, किस पे था हमारा, self reliant self generating economy बनने पे, ठीक है, कि हम खुद ही सब कुछ करें, ठीक है। इंडिया का कॉन्फ्लिक्ट जो हुआ था, वॉर थी हमारी, ठीक है, इंडिया पाकिस्तान वॉर जो थी वो 1965 में इस प्लान का फेल्यूर होना का थोड़ा सा बहाना बन गया था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इंडिया चाइना वॉर कब हुई थी हमारी, that is 1962 में। तो 1961 से लेकर 1966 तक जो था ये दो वॉर्स हुई थी, उनकी वजह से हमारा ये जो प्लान है इसमें थोड़ा सा हमें स्लो पे, स्लो पेस देखने को मिली थी। थर्ड Five Year Plan आपको याद रखना है। ये हमारा बेस्ड था John Sandy and सुखमनी चक्रवर्तीज मॉडल पे। Third five year plan John Sandy and Sukhmani Chakraborty's model, ये भी आपको याद रखना है regarding third five year plan. Clear है? और 1965 में एग्रीकल्चर प्राइस कमीशन सेटअप करा गया था, जिसमें हमारी कॉस्ट और प्राइस एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की हम लोग फिक्स करते हैं। नेक्स्ट 1965 में हमारा food corporation of India setup किया जाता है। 1964 में Bokaro iron and steel plant Jharkhand में हम सेटअप करते हैं, किसकी हेल्प से? रशियन गवर्नमेंट के द्वारा। क्लियर, याद रखना है आपको, रशियन गवर्नमेंट के द्वारा ही थर्ड Five Year Plan के अंदर, थर्ड Five Year Plan के अंदर ही हमारी ग्रीन रेवोल्यूशन का हम लोग उत्पादन करते हैं ग्रीन रेवोल्यूशन के थ्रू। ठीक है, तो टर्म ग्रीन रेवोल्यूशन पहली बार किसने दी थी? विलियम गाउड ने और नॉर्मन बोरलॉग ने। Father of green green revolution भी नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। ठीक है, याद रखना। एम एस स्वामीनाथन जी का नाम आप कैसे भूल सकते हैं? ये हमारे <clears throat> Indian father of green revolution कहा जाता है। क्लियर, ये आपको याद रखना है। इन्होंने जेनेटिक्स लाए थे हमारी हाई यील्ड वैरायटीज की, जो इंडिया में आके बोए थे, तो उसकी वजह से हमारी ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट हुई थी। क्लियर, तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। क्लियर, नेक्स्ट आ गया था हमारे पास प्लान हॉलीडेज 1966 से 1969। ठीक है, थ्री एनुअल हॉलीडेज प्लान थे हमारे पास बिटवीन 1962 1969। मेन रीजन था आपका वॉर इंडिया पाकिस्तान और इंडिया चाइना का, फिर इन्फ्लेशन आ गया, सेवियर ड्रॉट्स आ गए, तो उसकी वजह से ये जो प्लान्स थे इनको हम लोग इक्वल प्रायोरिटी नहीं दे पाए। एग्रीकल्चर थी, इंडस्ट्रियल सेक्टर पे, उन उन सेक्टर्स में हम इस टाइम पे बूस्ट नहीं कर पाए थे, तो that's why आप इनको हम लोग क्या कहते हैं, plan holidays. Clear, 1966 to 1969। Reason आपको पता है, वॉर्स वगैरह हो रही थी, तो उस टाइम पे क्या हो गया था, हमारा जो एक्सपर्ट्स थे वो इंक्रीज हो गए थे कंट्री की, और गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया था डीवैल्यूएशन हमारे रुपीज का, डीवैल्यूएशन ऑफ रुपीज भी हमारा इस टाइम हुआ था। क्लियर, नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास fourth five year plan. Fourth five year fourth five year plan जो है ये हमारा अशोक रुद्र मेनन मॉडल। ठीक है, फोर्थ Five Year Plan को हम लोग क्या बोलते हैं, अशोक रुद्र मेनन मॉडल। 1969 से 1974 तक ये हमारा फोर्थ Five Year Plan चला था। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, growth with stability and progressive achievement of self reliance. Clear है, ये आपको ऑब्जेक्टिव याद रखना है। यही वो टाइम था जिसमें हमने नेशनलाइजेशन की थी किसके, 14 बैंक्स की 1969 में, प्लस ऑयल क्राइसिस आया था हमारा 1973 में फोर्थ Five Year Plan के under. Clear, fourth five year plan के अंडर ये आपको याद रखना है। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट आ गया आपके पास। ठीक है, ये तो हाँ, ये सभी चीजें मैंने आपको बता दी हैं। हाँ, हमारा जो फर्स्ट अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट था स्माइलिंग बुद्धा, ये भी कब हुआ था भाई, हमारा 1974 में। तब हमारा कौन सा Five Year Plan चल रहा था, आपको याद रखना है, that is fourth five year plan, fourth five year plan. Clear, चलो Next important one is fifth five year plan. Fifth five year plan जो है इसको हम लोग डीपी धर मॉडल कहते हैं। क्या कहते हैं? डीपी धर मॉडल। ये आपका सेवनटीन फोर से लेके सेवेंटी एट तक चला था। इसका फोकस था गरीबी हटाओ, employment, justice, agriculture production and defence. Clear है? याद रखना है आपने। ये प्लान आपका टर्मिनेट कर दिया गया कब? 1978 में, जब न्यूली इलेक्ट होकर सरकार आई मोरारजी देसाई जी की। क्लियर है? इस प्लान के पीरियड में ही स्लोगन चला था गरीबी हटाओ। ठीक है, ये आपको याद रखना है, फिफ्थ Five Year Plan. ठीक है, फिफ्थ Five Year Plan के टाइम पे ही चला था आपका। Next minimum needs programme. Minimum needs programme आपका 1974 में स्टार्ट किया गया था। 20 पॉइंट प्रोग्राम था जो लॉन्च हुआ था 1975 में। स्टार्ट करा था 74 में, बट आपका लॉन्च हो गया था 75 में, ये आपको याद रखना है। आरआरबी रीजनल रूरल बैंक्स या बैंक जो है ये आपका ये हुआ था आपका 2 अक्टूबर 1975 में स्टार्ट करा गया था। 1977 से 74 के दौरान आपको फूड फॉर वर्क प्रोग्राम, ठीक है, फूड फॉर वर्क प्रोग्राम आपका शुरू कर दिया गया था। A thirty eight three five two national emergency, clear, ये आर्टिकल जो था आपका 352 इंटरनल डिस्टर्बेंस के ग्राउंड्स पे लगाया गया था। आपको पता ही है इंदिरा गांधी जी के टाइम पे। क्लियर है। RollingPlan किसको कहते हैं भाई? ये आपका इंपॉर्टेंट प्लान हो जाता है। RollingPlan 1978 से लेके 1980 तक आपका आया था। <clears throat> ठीक है, अब RollingPlan क्या था? इसकी एडवांटेज ये थी हमारे पास कि ये फ्लेक्सिबल था और रिजिड था आपका। Five Year Plans जो थे ये आपके फिक्स्ड रहते हैं, बट आपका RollingPlan जो था ये आपका फ्लेक्सिबल और रिजिड था। किसकी वजह से? तो इसका जो मेन फोकस था वो क्या होता था, किसी भी एक चीज पे हम लोगों ने अपनी एलोकेशन करनी थी, प्रोडक्शन प्रोजेक्शन करनी थी और उस प्लान को हम लोग फुलफिल करते, तो उसको हम लोग बोलते थे RollingPlan. क्या कहते थे? That is RollingPlan. 1978 से 1980 तक जो था उसको हम लोग RollingPlan कहते हैं। ठीक है, RollingPlan 1980 तक हो गए हम लोग। द 1980 से 1985 में हमारे पास आ जाता है sixth, sixth Five Year Plan. ठीक है, सिक्स्थ Five Year Plan, ये आपका ड्यूरेशन कौन सा था? 1980 1985 से। लीडरशिप किसकी रही भाई इसमें? इंदिरा गांधी जी की। बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था यहाँ पे? इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन, मतलब कि गरीबी हटानी थी, एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना था, टेक्नोलॉजी थी जो उसको हम लोगों ने बूस्ट अप करना था। ये हमारे सिक्स्थ Five Year Plan का मेन मुद्दा था। क्लियर है भाई? ठीक है, इसमें हम लोगों ने एक शिवारमन कमेटी भी बनाई थी कब? 1979 में, जिसके अंडर हम लोगों ने नाबार्ड को भी एस्टेब्लिश करा गया था। नाबार्ड, ठीक है, नाबार्ड क्या है भाई? National Bank of Agriculture and Rural Development को एस्टेब्लिश करा था। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है during sixth Five Year Plan. और 1980 में 6 बैंक्स को हमने और नेशनलाइज किया था। 14 हमने पहले किए थे, छह हमने फिर और बाद में किए थे, ठीक है? नाबार्ड की अभी हमने बात करी थी एस्टेब्लिश कर दिया गया था 12 जुलाई 1982 को, किसके रिकमेंडेशन के अंदर? That is Sivaraman committee clear Sivaraman committee ये आपको नाम याद रखना है। 1982 में हमने एग्जिम बैंक एस्टेब्लिश करा, इंदिरा गांधी जी की हो जाती है डेथ। विशाखापट्टनम स्टील प्लांट जो था आपका, ये आंध्र प्रदेश में सेटअप होता है। Then Salem Tamil Nadu Bhadravati steel plant Vishwaram iron and steel plant Karnataka में बिल्ड होते हैं। ये सारे भी हम लोग सिक्स्थ Five Year Plan के दौरान सेटअप करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है भाई सेवंथ Five Year Plan, ठीक है, 1985 से लेकर 1990 तक। इस मॉडल को हम लोग बोलते हैं community wage model. Community wage model मतलब कि सेवंथ Five Year Plan जो आपके पास आता है, इस पे हमारा जो मेन फोकस था, एक तो था प्रोड्यूसिंग फूड ग्रेन्स और जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट किसके थ्रू, सोशल जस्टिस के थ्रू, ठीक है, सोशल, सोशल जस्टिस के थ्रू, ठीक है। एक तो ग्रोथ करना था हमने इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी में, प्लस प्रोडक्शन फूड ग्रेन्स की करनी थी, जनरेट करना था हमें एम्प्लॉयमेंट किसके थ्रू भाई, सोशल जस्टिस के थ्रू, ठीक, मतलब इक्वालिटी सभी के लिए हमें बराबर का काम करना था, ठीक है। इसी टाइम पे हमने ब्लू रेवोल्यूशन लॉन्च, लॉन्च करी, जिसको हम लोग नीली क्रांति मिशन भी कहते हैं, ताकि प्रमोट कर सके हम लोग फिशरी को, क्लियर, फिशरी को प्रमोट करने के लिए। 1988 में सेबी को हमने फॉर्म करने की बात करी। 1992 में सेबी एक स्ट्रेटजी बॉडी के तहत पे हमने लॉन्च कर दी। सेबी का एक एक्ट है 1992 का, उस एक्ट के अंदर हमने ये लाई, ठीक है, सेबी, क्लियर है, ये आपको याद रखना है, क्लियर। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास 1989 में जवाहर रोजगार योजना, जवाहरलाल नेहरू जी के नाम पे जवाहर रोजगार योजना का गठित किया गया। फर्स्ट टाइम प्राइवेट सेक्टर में आपका पब्लिक सेक्टर में प्रायोरिटी देने की बात की गई थी आपकी सेवंथ Five Year Plan में, क्लियर। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास एनुअल प्लान्स। एनुअल प्लान्स क्या थे भाई? Yes, annual plan, eighth plan जो था हमारे पास, एट्थ Five Year Plan, ये आपका 1990 में नहीं आ सका, किसकी वजह से? चेंजिंग इकोनॉमिक सिचुएशन में, ठीक है। 1991 हो गया, 1992 हो गया, ये इनको हम लोग ट्रीट करते हैं एनुअल प्लान्स। हमारे Five Year Plans क्या थे? पांच पांच साल के। एनुअल प्लान्स जो था ये हमारा एक साल का प्लान होता था, वन ईयर ओनली, क्लियर। तो ये आपको एनुअल प्लान हम लोगों ने देखे थे 1990 से इक्यानवे, इक्यानवे से लेके बानवे। तो ये एनुअल प्लान्स हम इनको कहते हैं। एनुअल प्लान आपको याद रखना है कौन कौन सा होता है भाई, 1990 से 91, 91 से 92, इनको हम ट्रीट करते हैं क्या भाई, एनुअल प्लान, ठीक है। एट्थ प्लान को हमने फाइनली फॉर्मुलेट किया था कब, 92 में जाके, क्योंकि इनके बाद क्लियर ना, इसके बाद हम लोगों ने एट्थ प्लान हमने फॉर्मुलेट कर दिया था। जो एट्थ प्लान था वो हमारा फ्री मार्केट रिफॉर्म्स आए थे, एलपीजी, बात कर लेते हैं वहीं पे जाके भाई, क्लियर। चलो हाँ, एट्थ Five Year Plan आ जाता है हमारा भाई कब, 1992 से लेकर 1997 तक, पांच साल के लिए हम लोगों ने ये भी शुरू कर दिया। तो इसको हम बोलते हैं John W Miller model, clear, John W Miller model. Leadership किसकी थी यहाँ पे, पीवी नरसिम्हा राव जी की, क्लियर, पीवी नरसिम्हा राव जी की। इनके प्लान के, इसी प्लान के दौरान ये आपका लॉन्च किया जाता है new economic policy of India, जिसमें हम लोग एलपीजी रिफॉर्म्स लॉन्च करते हैं लिबरलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन इस प्लान का फोकस क्या था? Human resource development poverty reduction employment generation controlling population growth and people's participation clear ये आपको याद रखना है regarding eighth plan eighth plan आपका एनुअल प्लान्स के बाद आया था, ये आपको याद रखनी है इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है? इस प्लान में हमारी टॉप प्रायोरिटी किसको दी गई थी? Development of human resource employment education and public sector जो मैं आपको अभी बता चुका हूं, ठीक है? 1995 में हम लोग वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर बने। क्लियर याद रखना है 1995 में। मिड डे मील स्कीम हमने 1995 में स्टार्ट करी, ठीक है? 1995 में स्टार्ट करी थी क्या? Mid day meal scheme under this plan that is eighth five year plan then हमारे पास आ गया नाइन्थ Five Year Plan 1997 से लेके 2002 तक। ये इसमें हमारी लीडरशिप किसके हाथ में आ गई थी तब? अटल बिहारी वाजपेयी। क्लियर अटल बिहारी वाजपेयी। इसमें क्या था? हमारी इक्वालिटी और सोशल जस्टिस पे हमारा मेन फोकस था। ठीक है, हमने ग्रोथ तो करनी है बट सोशल जस्टिस और इक्वालिटी के साथ साथ हमने ग्रोथ करनी है। ये हमने लॉन्च किया था fiftieth year of independence of India के टाइम पे नाइन्थ Five Year Plan. ठीक है, तब हमें आजाद हुए पचास साल हो गए थे इंडिपेंडेंस को। तो इसका फोकस क्या था भाई? Growth with social justice and equality. ये आपको याद रखना है regarding ninth five year plan, ninth five year plan. Clear है? ठीक है, चलो आ जाओ भाई। हाँ, नाइन्थ Five Year Plan के टाइम ही हम लोगों ने पोखरन टू न्यूक्लियर टेस्ट जो हमारा दूसरा था स्माइलिंग बुद्धा के बाद, ये हमने सक्सेसफुली किया था। नेक्स्ट 1999 में एक बहुत ही दुर्घटना हुई थी हमारे देश में, जिसको हम लोग कारगिल वॉर के नाम से जानते हैं। किस किस के बीच में हुई थी? इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। ठीक है, कहाँ हुई थी ये? कारगिल में, आपको पता ही है ये कहाँ पड़ता है हमारा, लद्दाख की यूटी में। ठीक है, लद्दाख की यूटी में। क्लियर। तो ये कारगिल विजय दिवस हम लोग मनाते हैं उन अपने हीरो को, उन जो जो शहीद हुए थे उनको याद करने के लिए, उनकी याद में। क्लियर है भाई? तो इसको हम लोग डिटेल डिस्कस नहीं करेंगे, हम फिलहाल Five Year Plans पे ही फोकस रहते हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास tenth plan, tenth five year plan जो हमारा कब आया? 2002 से लेके 2007 तक। कब आया भाई tenth five year plan? That is 2002 से 2007। इस टाइम पे हमारी जो लीडरशिप थी अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह जी दोनों आके थे साथ में। ठीक है, ये इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था, ठीक है, तो वो क्या था? Eradicate poverty and unemployment. Poverty, गरीबी हटानी थी हमें, प्लस अनएम्प्लॉयमेंट को खत्म करना था, हो, जितना हो सकता था हमें एम्प्लॉयमेंट लानी थी। 20 पॉइंट प्रोग्राम हमने टेंथ इसमें लॉन्च करने की कोशिश करी थी। ठीक है, हमने इंक्रीज करी थी हमारी लिटरेसी रेट 72% थे। ठीक है, कितना? 72% से, और प्लान पीरियड था हमारा 80% 2012 तक, सात तक हमारा 72% हो गई थी। हमारा 2012 तक प्लान था कि एनुअल लिटरेसी रेट हमारी कितना पहुंचाएंगे हम, 80% तक पहुंचाएंगे। और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, ये आपने याद रखना है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको एग्जाम में पूछते हैं, ये आपकी रिड्यूस कर दी थी हमारी कितनी, 45 पर थाउजेंड। ठीक है, 45 पर थाउजेंड लाइव बर्थ जो थे वो 2007 से लेके हम लोगों ने 28 डेथ्स पर थाउजेंड कर दी थी हमने कब तक भाई? ये हमारा 2012 तक हमारा ये टारगेट था। क्लियर है? ये आपका था इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। क्लियर है? ये आपको याद रखना है regarding tenth five year plan. ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास eleventh five year plan. Eleventh five year plan पे हमारा मेन फोकस था भाई faster and more inclusive growth. ठीक है, याद रखना है ये जो आपका प्लान था ये हमारा प्रिपेयर प्रिपेयर करा गया था किसके द्वारा? सी रंगाराजन जी के द्वारा। सी रंगाराजन 2007 से लेके 2012 लीडरशिप थी यहाँ पे मनमोहन सिंह जी के हाथ में, और सी रंगाराजन ने प्रिपेयर किया था। थीम थी आपकी towards faster and more inclusive growth, किसकी? इलेवेंथ Five Year Plan की। अगर हो रहा इलेवेंथ Five Year Plan की हम लोग और यहाँ पे बात करें तो इसका मेन फोकस था एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी। क्लियर, किस क्या था इलेवेंथ Five Year Plan, plan का? हमारा इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी पे फोकस करना था हमने। क्लियर है। उसके बाद गवर्नमेंट परस्यूट करनी थी स्किल डेवलपमेंट गोल्स। हमारी एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट जो थी वो चार परसेंट से हमने बढ़ानी थी, हमारे इलेवेंथ Five Year Plan में हमने बात करी थी। नेक्स्ट हमारे पास आता है भाई twelfth five year plan. Twelfth five year plan क्या था हमारे पास? इसका एक ही एम था, that faster more inclusive and sustainable growth. Clear है, ये हमारा लास्ट प्लान था। कौन सा था? लास्ट प्लान था। इसी प्लान के अंडर ये 2012 से लेके 2017 तक रहा था। इसी प्लान के अंडर हमारा मेन जो फोकस था गवर्नमेंट का वो क्या था? ऑल इंडियन विलेजेस, जितने भी इंडिया के गाँव हैं, ठीक है, उनको क्या करना था? इलेक्ट्रीफाई करना था। वहाँ पे क्या करनी थी भाई? बिजली लानी थी। क्लियर है, यहाँ मैं बिजली ही लिख रहा हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे क्या इलेक्ट्रिसिटी लानी थी। और हमने स्टेप क्या लेना था? सोशल और जेंडर गैप जो था वो हमें एजुकेशन में क्या करना था? रिड्यूस करना था। क्या करना था? रिड्यूस करना था। ये भी आपको याद रखना है। और पॉपुलेशन बिलो पॉवर्टी लाइन जो थी हमारे पास यहाँ 29.8% थी एट द एंड ऑफ 2009 और 2010। क्लियर है। और इसी को हमने ट्वेल्थ Five Year Plan के टाइम पे 10% तक ले आए थे, हमने रिड्यूस कर ली थी कितनी पॉवर्टी हमारी, उनतीस परसेंट से सीधा 10% ले आए थे। ये हमारा जो था last twelfth five year plan था जिसको आपने याद रखना है। ठीक है भाई, अब कुछ इंपॉर्टेंट टारगेट्स जो इंपॉर्टेंट है आपके पास यहाँ पे कि कौन से Five Year Plan ने हाईएस्ट ग्रोथ रेट अचीव की थी, ये आपको पूछा जाता है। क्लियर, अगर हम लोग बात करें यहाँ पे इलेवेंथ Five Year Plan की, ठीक है, इलेवेंथ फाइव ईयर 2007 से 2012 तक था। इसका जो टारगेट ग्रोथ थी, टारगेट ग्रोथ याद रखना कितना, 9% प्लस अचीव कितना हुआ था यहाँ पे 8%। ये हाईएस्ट था, इलेवेंथ Five Year Plan था जिसने ग्रोथ रेट सबसे ज्यादा अचीव करी थी, वो आपका इलेवेंथ था। ठीक है, फर्स्ट नंबर पे आप इसको रख सकते हो जिसने अचीव की थी हाईएस्ट। उसके बाद अगर बात करें टेंथ Five Year Plan की तो 2002 से 2007 8% हमारी टारगेट ग्रोथ थी, बट एक्चुअल ग्रोथ कितनी हुई 7.6। तो सेकंड नंबर पे हमारे पास ये आ जाएगा, कौन सा, टेंथ वाला। नेक्स्ट हमारे पास नाइन्थ, नाइन्थ में हमने क्या सेटअप किया था, हमारा टारगेट क्या रहेगा 6.5, अचीव कितना करा हमने 5.4। क्लियर है। नेक्स्ट अगर बात करें हम लोग एट्थ की, एट्थ Five Year Plan में हम लोगों ने टारगेट क्या रखा था 5.6% की ग्रोथ, बट हमने 6.8% का टारगेट अचीव किया था। क्लियर है, ये आपको याद रखने हैं, कभी-कभी आपसे ये भी घुमा फिरा के पूछे जाते हैं एग्जाम में। क्लियर। अब एक बार रिवाइज कर लेते हैं भाई आपका। फर्स्ट Five Year Plan 1951 से लेके 1956 तक था। सेकंड Five Year Plan आपका 1956 से लेके 1961। थर्ड Five Year Plan जो है आपका, ये आपका 1961 से लेके 1966। प्लान हॉलीडे हमने अभी बात करी थी 1966 से लेके 1969 तक जो थे उनको हम लोग क्या कहते थे, प्लान्ड हॉलीडेज। ठीक है। फोर्थ Five Year Plan 1969 से लेके 1974, fourth Five Year Plan, fourth Five Year Plan में ही हमारा क्या ग्रीन रेवोल्यूशन की बात हुई थी और 14 बैंक्स जो थे उनको हम लोगों ने नेशनलाइज किया था। क्लियर। नेक्स्ट है आपके पास फिफ्थ Five Year Plan 1974 से लेके 1979। फिफ्थ Five Year Plan ये लॉन्च किया था डीडी धर ने। किसने प्रिपेयर और लॉन्च किया था? डीडी धर ने। रिमूव करनी थी हमें पॉवर्टी, अटेल, अटेन करनी थी सेल्फ रिलायंस, ये हमारा फिफ्थ Five Year Plan का मेन क्या था, ऑब्जेक्टिव। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास RollingPlan. RollingPlan की हमने बात की थी कब, सेवेंटी एट से लेके सेवेंटी नाइन, सेवेंटी एट से सेवेंटी नाइन जो था इसको हम लोग क्या कहा था, RollingPlan. ठीक है। सिक्स्थ Five Year Plan उन्नीस सौ अस्सी से लेके उन्नीस सौ पचासी तक आया था। सिक्स्थ Five Year Plan जिसमें हम लोगों ने नेहरूियन सोशलिज्म कहा था, इकोनॉमिक सोशलिज्म की बात की थी। नाबार्ड हमारा इसमें एस्टेब्लिश हुआ था, नाबार्ड। ठीक है। और शिवरमन कमेटी हमारी सिक्स्थ Five Year Plan के तहत ही आई थी, जिसमें हमारा नाबार्ड को बाद में एस्टेब्लिश करा गया था। सेवंथ Five Year Plan की बात करें अगर तो 1985 से लेकर 1990 तक रहा हमारा सेवंथ Five Year Plan, जिसमें हमने बात की थी किसकी, सोशल जस्टिस की। Okay, social justice, social justice की हमने बात की थी किसमें भाई, हमारे सेवंथ Five Year Plan. उसके बाद हमारे क्या आए थे, एनुअल प्लान्स। ठीक है, एनुअल प्लान्स थे 1990 से लेकर 1991, 91 से लेकर 92, इनको हम लोग क्या कहते हैं, एनुअल प्लान्स। एट्थ प्लान जो था ये हमारा फर्दर नेक्स्ट में आया था। ये एट्थ Five Year Plan नहीं आ पाया था क्योंकि भाई चेंजिंग इकोनॉमिक सिचुएशंस थी उस टाइम पे। क्लियर, ये आपको याद रखना है। एट्थ Five Year Plan हमारा तुरंत बाद आ गया था 92 से लेके 97। नाइन्थ Five Year Plan हमारे पास आ गया था 97 से लेके 2000। Then tenth Five Year Plan 2002 से 2007। इलेवेंथ Five Year Plan 2007 से 2012। इसमें हमारी हाईएस्ट ग्रोथ देखने को मिली थी किसी भी आज तक के प्लान में। कितना हुई थी ग्रोथ इसमें अभी हमने डिस्कस करा था भाई, 8% की ग्रोथ देखने को मिली थी हमारे किसी भी Five Year Plan की सबसे हाईएस्ट ग्रोथ थी। क्लियर है, क्लियर, याद रहेगा। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास भाई ट्वेल्थ Five Year Plan, जिसमें हम लोगों ने बात की थी क्या ऑब्जेक्टिव क्या था, faster, more inclusive and sustainable growth. Growth target कितनी थी हमारी, 8% की। क्लियर है, ट्वेल्थ में।
तो भाई ये था हमारा एक छोटा सा प्यारा सा सेशन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक का, जिसको हम लोग बोलते हैं plans of India. Five year plan सारे के सारे हम लोगों ने डिटेल में बात करी, प्लानिंग कमीशन की बात करी, नीति आयोग की बात करी, ठीक है। तो और ऐसे ही सेशंस के लिए डू सब्सक्राइब आवर चैनल, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। ऐसे ही सेशंस आते रहेंगे। कल हमने डिस्कस करा था इंग्लिश का पोर्शन, वोकेबलरी बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, वो भी एक बार जाके चेकआउट कर लीजिएगा। डेली हमारी नौ बजे क्लास रहेगी, <clears throat> तो मिलेंगे कल वाले सेशन में। तब तक पढ़ते रहो, खुश रहो। God bless you, keep learning, keep sharing.